Hey guys, welcome to success Dilip. मैं दिलीप कुमार, स्वागत है आपका इस वीडियो में। तो दोस्तों, एक बहुत अच्छी खासी डिपार्टमेंट से वैकेंसीज निकल के आई है। डिपार्टमेंट ऑफ एटॉमिक एनर्जी से, यानी कि परमाणु ऊर्जा विभाग से भर्ती निकाली गई है। टोटली गवर्नमेंट जॉब की ये भर्ती है। Tenth pass with ITI students के लिए टेक्नीशियन पोस्ट पर भर्ती निकाली गई है। तो जो भी कैंडिडेट एलिजिबल है अप्लाई जरूर करें और अच्छी खासी सैलरी मिलने वाली है। ओके, तो चलिए पहले नोटिफिकेशन देख लेते हैं, eligibility condition, selection process, application process के बारे में। जो भी कैंडिडेट एलिजिबल होंगे अपना डिसीजन लेकर मुझे ज़रूर बताइएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। तो गाइस ये है official notification, walk in interview. आप देख सकते हैं वॉक इन इंटरव्यू के थ्रू आपका सिलेक्शन होगा, यानी कि एग्जाम आपकी नहीं होने वाले हैं, इंटरव्यूज के माध्यम से सिलेक्शन होगी। एक सितंबर 2022 को नोटिफिकेशन रिलीज की गई है। tata memorial सेंटर है, इसके अंडर में जो रिलीज डिवीजन है Homi Bhabha cancer hospital and research centre है, ये मुजफ्फरपुर बिहार में पड़ता है। यहाँ से वैकेंसीज निकाली गई है। टोटली एचआर डिपार्टमेंट से रिलीज से लीड करती है और जो वैकेंसी है on contract through third party के जरिए होने वाली है। बट अच्छी वैकेंसीज है, अप्लाई करो। उन्नीस हज़ार चौरासी रुपये सैलरी कम नहीं है, अच्छी सैलरी मिलने वाली है टेक्नीशियन की। और इसकी जो इंटरव्यू जो टाइमिंग रखा गया है साढ़े नौ से साढ़े ग्यारह के बीच में। आपके जितने भी बायोडाटा हैं, अदरवाइज जो आपकी पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ, रिलेवेंट जो भी डॉक्यूमेंट्स है आपको कैरी करके इंटरव्यूज़ के आपको जो प्लेस है वहाँ पे पहुँचना होगा। चलिए देखते हैं। सबसे पहले टेक्नीशियन मैकेनिकल की वैकेंसी है। Tenth pass with ITI student होनी चाहिए मैकेनिकल में। मैकेनिकल में यहाँ पर प्लस टू ईयर की कोर्सेज गवर्नमेंट द्वारा, गवर्नमेंट रिकॉग्नाइज्ड इंस्टीट्यूट, प्राइवेट से चलेगा, ध्यान रखना। लेकिन यहाँ पे तीन साल की एक्सपीरियंस मांगी गई या फिर दो साल की एक्सपीरियंस अगर आपने ITI plus apprenticeship mechanical trade में कर रखा है तो। अठारह से सत्ताईस साल एज लिमिट है, उन्नीस हज़ार चौरासी रुपये सैलरी मिलने वाली है, दो पोस्ट पर वैकेंसी है और इसकी इंटरव्यू आठ नवंबर को होने वाली है। ओके, अब बात करते हैं नेक्स्ट वैकेंसी टेक्नीशियन इलेक्ट्रिकल में, जहां पर आईटीआई पास आउट होनी चाहिए इलेक्ट्रिशियन ट्रेड में या फिर वायरमैन, दोनों चलेगा। और यहाँ पर टू ईयर की एक्सपीरियंस मांगी गई है प्लस अप्रेंटिसशिप के साथ, अगर आपने कर रखी है तो। तो आठ नवंबर को इसकी भी इंटरव्यूज है। सत्ताईस सब में एज लिमिट रखी गई है, इसको भी उन्नीस हज़ार चौरासी रुपये मिलने वाला है। नेक्स्ट है टेक्नीशियन प्लम्बर की वैकेंसी। तो सेम चीज़ रहने वाला है, आईटीआई प्लम्बर ट्रेड वाले अप्लाई कर सकते हैं। और यहाँ पर रहेगा एक साल की कोर्सेस होती है प्लम्बर की, अगर तीन साल का एक्सपीरियंस है तो जा सकते हैं, नहीं तो आईटीआई प्लस दो साल का एक्सपीरियंस है और एक साल की अप्रेंटिसशिप जा सकते हो। और इसकी जो नौ सितंबर 2022 को इसकी जो है इंटरव्यूज होने वाली है, उन्नीस हज़ार इससे भी सैलरी मिलने वाली है। टेक्नीशियन नेक्स्ट है एम जी पी एस के लिए tenth pass plus I T I mechanical trade वाला, मैकेनिकल या ड्राफ्टमैन मैकेनिकल, ध्यान रखना ड्राफ्टमैन मैकेनिकल वाला जा सकता है। अदरवाइज देखिए यहाँ पर मैकेनिकल ट्रेड बहुत सारे होते हैं, मशीनिस्ट हो गया, फिटर हो गया, टर्नर हो गया, ऐसा सब क्या है कि मैकेनिकल ट्रेड ऐसे। बट यहाँ पे ड्राफ्टमैन मैकेनिकल वाले जाइएगा, टू ईयर की ड्यूरेशन वाली, थ्री ईयर की यहाँ पर आप देख सकते हैं वर्क एक्सपीरियंस या फिर टू ईयर प्लस अप्रेंटिसशिप। इसकी भी नौ सितंबर को होने वाली है, सेम सैलरी डिवीजन यहाँ पर रखा गया है। नेक्स्ट वैकेंसी है जो कि हेमेटोलॉजी टेक्नीशियन में निकाली गई है। For twelfth pass science certificate है, आप अप्लाई कर सकते हैं। एक साल की डिप्लोमा मेडिकल लेबोरेटरी में होनी चाहिए, प्लस एक साल की अप्रेंटिस सॉरी एक्सपीरियंस। सत्ताईस साल एज लिमिट है। बारह सितंबर को इसकी इंटरव्यू होने वाली है। इसे भी उन्नीस हज़ार चौरासी रुपये सैलरी मिलने वाली है। नेक्स्ट वैकेंसी बायोकेमिस्ट्री में है, ट्वेल्थ प्लस जो साइंस से कर रखा है, प्लस सिक्स मंथ की वन ईयर की ड्यूरेशन मेडिकल लेबोरेटरी में, प्लस वन ईयर की सर्टिफिकेट भी है, उसे अप्लाई करना है। इसका इंटरव्यू तेरह सितंबर को होगा। इन्हें भी उन्नीस हज़ार चौरासी रुपये सैलरी मिलने वाली है। नेक्स्ट वैकेंसी टेक्नीशियन माइक्रोबायोलॉजी में सेम क्राइटेरिया होगा, ट्वेल्थ पास प्लस साइंस, एक साल की डिप्लोमा एंड एक साल की एक्सपीरियंस। चौदह सितंबर को इसकी है, सत्ताईस साल एज लिमिट है, उन्नीस हज़ार चौरासी रुपये आपको सैलरी मिलने वाली है। ओके, अब इसमें आ, मुझे आप कमेंट करके बताओ कि कौन-कौन जा रहा है और कौन-कौन एलिजिबल हुआ है। देखिए इसकी जो पीरियड होने वाली है सिक्स मंथ की होगी, उसके बाद एक्सटेंड होती रहती है। टीएमसी यही है यार, टीएमसी क्या होता है, जल्दी स्टूडेंट को निकालती नहीं है। tata memorial center है, okay, totally government of India से लीड करती है और ये एक परमाणु ऊर्जा विभाग के अंडर में आता है। तो आपकी जो एक्सटेंडेबल है, हालांकि भले थर्ड पार्टी हो लेकिन एक्सटेंड होती रहती है, सिक्स मंथ सिक्स मंथ करके इस तरह एक्सटेंड होती है। वो आपके बिहेवियर एंड काफ़ी क्वालिटी पे निर्भर करता है। ओके, आप यहाँ पे परमानेंट भी हो सकते हो लेकिन आप में क्वालिटी होनी चाहिए। परमानेंट टीएमसी में इसी तरह से होता है। और यहाँ पे डॉक्यूमेंट्स क्या करने हैं, सबसे पहले सबमिट करना होगा रिज्यूम डॉक्यूमेंट्स इस दिए गए ईमेल आईडी पे। तो ये चीज़ें आप ध्यान रखना, ये ईमेल आईडी है, इस पर सेंड करनी है। पोस्ट देख सकते हैं किसको कब तक बुलाया गया, माइक्रोबायोलॉजिस्ट वालों के लास्ट डेट रिसीविंग कब तक भेजने की डेट है, नौ सितंबर बारह सितंबर। तो ये चीज़ें आप देख लो। ओके, तो ये रही गाइस, ये मैंने बताई आप सबके लिए अच्छी वैकेंसीज है। अब जो भी कैंडिडेट जा, जाना चाहता है जा सकते हैं और जिन्हें नहीं जाना हो वो आराम से तैयारी करें। डीआरडीओ टेक्नीशियन सेल की आ चुकी है, बहुत बड़ी बड़ी भर्ती आ चुकी है और आने वाली है। बीआरओ की भी भर्ती निकली हुई है अभी बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन की, तो उसे भी अप्लाई करो। सबसे बड़ी भर्ती तो सामने डीआरडीओ टेक्नीशियन है यार, बहुत बड़ी वैकेंसीज है, ये मौका मत जाने देना। इसके अलावा कोई भी जॉब कर रहे हैं ना तो प्लीज़ वो रिमूव कर दो। अगर अप्रेंटिसशिप अभी लगा हुआ है करने वाले हैं तो अगर पढ़ने का टाइम आपको मिल रहा है तो करो, नहीं मिल रहा है तो प्लीज़ ब्रेक डाउन करो और टोटली फोकस करो डीआरडीओ सितंबर टेन की। बहुत जल्द एग्जाम ये ले लेगी गाइस, ध्यान रखना, टाइम नहीं देने वाली है डीआरडीओ। ओके, तो बस यही बतानी थी। वीडियोस कैसी लगी जरूर बताएगा, यूजफुल लगी हो please like share and subscribe करें। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक ले जय हिंद।